बेट जाईए निखिल जानी है कल्याणु मंदिर मुदारु मवद्धु वेदी वीतावाया पर्दमोनि दितमंगरी पद्मं संसार सागर नीमत जदुशेश जन्तु वोताय माने मभिनम मेजीनी शुरस्ट बुल्यनंता रंति परम शिद्ध भगवानी की देवादी देवश्री एकजराट सी आदिनाद भगवानी की चिंतावणिशी पर्षनाद भगवानी की आपकी आवाज असे लग रही है जैसे आप लोगों का उपास होगी आप उपास तो महराज लोगों का है भर्मतिश शास्यन्य वगवान महाविरेंष्वामी की परम्भोजणी संध सोमनी स्वण ही समादे शवान्वी गूर्दे वाच्छते नसे क्रश्य शुमति शाकर जी महराज के परम पोजने वाश्यल मुर्ति अचर शेक्षवाड जिस साकर जी महराज के परम पोजने अचर शेक्षवाड वीराग शाकर जी महराज के अहीं समय विश्व धर्मे की धर्मिश नहीं दर्मिस नहीं महनूँ बार रवीबार शौंबार मंगलवार बुद्वार कितने बार होते हैं कितने बार होते हैं साथ बार होते हैं और सातों बार किसी ना किसी तीथनकर भगवानी से जुड़ा हुआ होता है किसी ना किसी बार में किसी ना किसी तीथनकर प्रभु की आराधना करते हैं लेकि एक बार और है एक बार और है यदि उस बार से व्यक्ति अपने भावनाऊं उसे जोड़ जाए है एक बार और है यदि व्यक्ति उससे भली भाषी जोड़ जाए तो सारे वगवान, सारे ती थनकर अपने आप उससे जोड़ जाते है भुबार आपको पता है मुबारा आपको पता है कौन सा बार है परिवार देखो मैलाओं को पता है उन्होंने पहले ही जान लिया कि परिवार है और यदि परिवार से जुड़ जाते है तो संसार की सारी तस्वीर बदल जाती है परिवार से जुड़ना संसार की तस्वीर को दो बदलना है है उसकी साथ साथ अपने जीवन को भी बदल दिया करते हैं क्योंकि जीवन को बदलने के लिए एक परिवार एक समोही की परमावशित्ता हुआ करते है मंदो मैं बैठा बैठा को देशे वही विचार कर रहा था कि जब परमपुजी आचर वीमल साकर जी महराज और परमपुजी आचर गुर्देव शुमती साकर जी महराज एक ही नगर में एक ही छेतर पर वर्शायों किया करते थे और दौनों के अपने अपने कारिकम हुआ करते थे लेकिन एक दूसरे के विना एक दूसरे का कोई भी कारिकम होता ही नहीं था आचर विवल सागाजी महाराज कहा कर दो